ये क्या होते जा रहा है खेसारी भैया के टीम को? धीरे धीरे सभी मेन मेन लोग इनके टीम से गायब होते जा रहे हैं। ये बहुत ही गलत हो रहा है। जो भी ऐसा करवा रहा है या कर रहा है ये बहुत ही गलत कर रहा है। आप लोगों को बता दें कि बहुत ही विशेष जानकारी इस वीडियो में आप लोग को बताने वाले हैं Rajeev Sharma के बारे में, जो कि खेसारी टीम से गायब हो चुके हैं। आखिर क्यों गायब हुए, आखिर क्या कारण रहा, इसी के बारे में कुछ जानकारी लेकर आया हूं। उम्मीद है आप लोग को पसंद आएगा। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है वीडियो को अंत तक देख के अगर चैनल से आप नहीं जुड़े होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जुड़िएगा। चलिए शुरुआत करते हैं आज की वीडियो। तो नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त विशाल, स्वागत है हमारे चैनल Bhojpuriya jahan में। आज के इस वीडियो में आप लोग को बता दें कि हमारे खेसारी भैया के टीम में एक व्यक्ति थे जिनका नाम Rajeev Sharma था। ये वही Rajeev Sharma है जिन्होंने अच्छे अच्छे खेसारी विरोधियों की उनकी औकात का पता चला दिया था। जैसे कि आप लोग को बता दें कि मगहिया जवान हो गया, जो कि Khesari lal Yadav के बारे में हमेशा वो नाप सनाब उल्टा सीधा बोलते रहते थे, लोगों को भी इन्होंने जेल में भेजवा दिया था। और यहाँ तक कि एक बात और आप लोग को बता दें कि Khesari lal Yadav की बेटी यानी कि कृति यादव पे जो सिंगर गाना गाया था जिसका नाम था पंकज सिंह, उसको जेल में अभी तक सड़ाने में जिसका सबसे बड़ा हाथ है उसका नाम है Rajeev Sharma, जो कि Khesari lal Yadav के टीम के एक बहुत ही अहम व्यक्ति थे। लेकिन अब आप लोग को बता दें कि ऐसा क्या हो गया खामियां इन लोगों के बीच में कि खेसारी टीम से Rajeev Sharma जी बाहर नजर आ रहे हैं। अभी बहुत सारे ऐसे दिन, बहुत सारे वीडियो आए जिसमें कि Rajeev Sharma कहीं भी Khesari lal Yadav के साथ नहीं देखने के लिए मिल रहे हैं। तो साफ साफ ये पता चल रहा है कि कहीं ना कहीं Rajeev Sharma खेसारी टीम से अपना दूरी बनाते जा रहे हैं, जो कि टीम के लिए इतना अहम व्यक्ति थे वही अब दूरी बना लिए। तो ये एक बहुत ही चिंता का विषय है कि ऐसे ऐसे लोगों को खेसारी भैया अपनी टीम से बाहर क्यों कर रहे हैं, जो कि खेसारी भैया के लिए अपने जान तक देने के लिए तैयार रहते हैं। यहाँ तक कि Rajeev Sharma का ये भी बयान आता था कि कोई भी संकट या कोई भी खेसारी भैया को कुछ बोलता है तो उसको पहले मुझसे टकराना पड़ेगा। इतना कॉन्फिडेंस के साथ वो बंदा बोलता था कि देख के एकदम दिल खुश हो जाता था उस बंदे की बात। और वही बंदा आज खेसारी भैया टीम से बाहर नजर आ रहा है, तो हम लोगों को ये बहुत ही बुरा लग रहा है। तो खेसारी भैया के टीम पे जितने भी लोग हैं सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप लोग अपने टीम को संगठित करके रखिए कि अगला आदमी को आप लोग देख के भी सीखिए कि कैसे वो अपने टीम को एकजुट कर रहे हैं। यहाँ तक कि अपने यूट्यूबरों को भी अपने टीम में शामिल कर रहे हैं ताकि उनका टीम मजबूत हो, उनका काम मजबूत हो और उनका दबदबा भोजपुरी में सबसे ज़्यादा बना रहे। आप लोगों से भी यही रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग नया नहीं बना सकते हैं तो जो आप लोगों का टीम है उसको ही आप लोग मजबूत बना के रखिए, क्योंकि खेसारी टीम के आगे पहले किसी का औकात नहीं था कि Khesari lal Yadav को कोई कुछ बोल दे या Khesari lal Yadav को कोई कुछ कर दे। लेकिन अब वही टीम जो खंडित होते नजर आ रहा है, ये एक बहुत ही चिंता का विषय है। और इसी चिंता को दूर करने के लिए मैंने इस वीडियो को बनाया है। अगर खेसारी भैया के टीम से कोई लोग देख रहे हैं या कोई उनके करीबी देख रहे हैं तो प्लीज आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि Rajeev Sharma के बारे में हम लोगों को जानकारी जरूर प्रदान करें कि Rajeev Sharma आखिर टीम से बाहर क्यों नजर आ रहे हैं। चलिए ये तो रहा मेरा ओपिनियन, लेकिन अब मैं आप लोग का ओपिनियन जानना चाहूंगा मेरे भाई, जो मेरे भाई इस वीडियो को देख रहे हैं, आप लोग को क्या लगता है Rajeev Sharma कैसे व्यक्ति थे, Rajeev Sharma को आप लोग किस नज़र से देखते थे, इस वीडियो के कमेंट में एक लाइन जरूर लिख के बताइएगा। और अगर ये जानकारी आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जुड़ जाइएगा। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।